हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Exide industries लिमिटेड के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के बारे में। तो चलते हैं सीधा रिजल्ट्स की तरफ। अब यहाँ पे जो सारी वैल्यूज आपको दिखा रही है, ये यहाँ पे करोड़्स में दिखा रहा है, यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन्ड है। तो सबसे पहले देखते हैं कंपनी का टोटल रेवेन्यू हमें इस क्वार्टर में क्या देखने को मिल रहा है। तो वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है forty four hundred and fifty two crore का। अब लास्ट क्वार्टर से अगर हम इसको कंपेयर करें तो यहाँ पे forty one hundred and seventy seven crore का रेवेन्यू था। रेवेन्यू हमें यहाँ पे थोड़ा इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। और उसी के साथ साथ अगर हम लास्ट ईयर के क्वार्टर का यहाँ पे रेवेन्यू देखें तो forty two hundred and sixty seven crore का रेवेन्यू हमें देखने को मिला था। पिछले साल के क्वार्टर से यहाँ पे रेवेन्यू आप देख सकते हो कि इंक्रीज होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है और लास्ट क्वार्टर से भी रेवेन्यू यहाँ पे इंक्रीज ही हुआ है। उसके बाद चलते हैं, देखते हैं कंपनी के एक्सपेंस हमें क्या देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे जो टोटल एक्सपेंस निकल के आता है वो है forty one hundred and thirty six crore का, जो कि इस क्वार्टर का है। अब लास्ट क्वार्टर का एक्सपेंस देखें तो वो हमें यहाँ पे thirty eight hundred and ninety seven crore का देखने को मिला था। तो आप देख सकते हो एक्सपेंस भी यहाँ पे हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। लास्ट क्वार्टर में expense thirty eight hundred crore था, जो कि अब बढ़ के हो चुका है फोर्टी वन हंड्रेड करोड़ का। और लास्ट ईयर के क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पे thirty nine hundred and sixty three crore expense था। तो ओवरऑल कंपनी के अगर खर्चे देखे जाए तो वो कंट्रोल्ड ही हैं। उसके बाद चलते हैं और देखते हैं कंपनी ने प्रॉफिट कितना जनरेट करा है। तो यहाँ पे जो कंपनी का टोटल प्रॉफिट निकल के आता है वो आता है टू हंड्रेड ट्वेंटी करोड़ का। और वहीं पे अगर हम लास्ट क्वार्टर का अगर प्रॉफिट देखें तो वन एटी सेवन करोड़ का प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट्स हमें यहाँ पे इंक्रीज होते हुए देख रहे हैं। आप देख सकते हो वन एटी फाइव करोड़ से सीधा टू ट्वेंटी करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट इन्होंने कर लिया है अचीव। अब एक चीज देखने वाली है कि लास्ट ईयर के क्वार्टर में यहाँ पे हमें टू ट्वेंटी फोर करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। पिछले साल के क्वार्टर से यहाँ पे हमें जो प्रॉफिट है वो थोड़ा सा स्लाइटली हमें डिक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं कंपनी की अर्निंग पर शेयर की, कंपनी का अर्निंग पर शेयर क्या चल रहा है। तो लास्ट ईयर के क्वार्टर में कंपनी का अर्निंग पर शेयर था two point sixty two rupees का, जो कि लास्ट क्वार्टर में हो गया था two point one seven rupees का। और इस क्वार्टर का अगर हम देखें तो two point five nine rupees का हमें यहाँ पे अर्निंग पर शेयर देखने को मिलता है। तो अगेन वही पिछले क्वार्टर से यहाँ पे अर्निंग पर शेयर बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और लास्ट ईयर के क्वार्टर से यहाँ पे हमें हल्का सा डिक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। सो यही थे रिजल्ट्स Exide industries लिमिटेड को लेके। अब आप लोगों के क्या थॉट्स है इस रिजल्ट के ऊपर मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।